हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए धमाकेदार वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं टू सरकारी कंपनियों के बारे में जो अभी आपको डिस्काउंट पे मिल रहा है। जो दूसरा कंपनी है वो मेरा फेवरेट कंपनी है, उसमें पैसा लगाओगे तो और ज़्यादा पैसा आपका बन सकता है। इसमें भी बन सकता है, ये भी सरकारी कंपनी है एंड उसमें भी बन सकता है पैसा, बट वो मुझे ज़्यादा फेवरेट है और ये भी फेवरेट है मेरी। बट मैं आपको ये चीज़ बता देता हूँ कि यदि पैसा बनाना चाहते हो आप लोग, ज़्यादा पैसा बनाना चाहते हो, जब सब लोग बेचें तब आपको ख़रीदना है। तो अभी सब लोग क्या कर रहे हैं, बेच रहे हैं ना, बेच के निकल रहे हैं ना, उन्हें लगता है कि मार्केट क्रैश हो जाएगा, बट ऐसा नहीं, कितना गिर जाएगा, दस परसेंट गिर जाएगा, बीस परसेंट गिर जाएगा। तो आपको अपने मन में ये रखना है, जितना गिरेगा उतना खरीदूंगा, जितना गिरेगा उतना खरीदूंगा, तभी आपका बेनिफिट होगा। आपको धीरे धीरे क्वांटिटी को खरीदना, जितना गिर, गिरता जाएगा। मान लें कि आपको ये टारगेट रखना कि जैसे ये स्टॉक है, अभी ये चार सौ सत्तर रुपये पे आपने पाँच क्वांटिटी खरीद लिया, अब आपको ये टारगेट रखना है कि ये चार सौ पे मिलेगा, फिर इसमें पाँच क्वांटिटी ऐड कर दूंगा, ये साढ़े तीन सौ पे मिलेगा, फिर इसमें दस क्वांटिटी ऐड कर दूंगा। तो ऐसे जितना ज़्यादा गिरेगा उतना ज़्यादा खरीदना, उतना ज़्यादा क्वांटिटी मिलेगा आपको। और जैसे मार्केट रिकवर होगा ना भाई साहब, आप तब आपको सबसे ज़्यादा बेनिफिट होगा। आपने देखा होगा जिन्होंने कोविड में ख़रीदा था उन्हीं को बेनिफिट हुआ था, और जिन्होंने बाद में ख़रीदा था उनको बहुत कम बेनिफिट हुआ था। तो ऐसा मेंटेलिटी आपको रखना पड़ेगा, तभी आप share market में पैसा कमा सकोगे। थोड़ा फेर जो है आपके अंदर डर है ना, उसे डर को निकालना पड़ेगा। थोड़ा जब सब लोग बेच के निकलें दस पंद्रह परसेंट के डिस्काउंट पे कोई अच्छी कंपनी आपको मिले या सरकारी कंपनी मिले तो और अच्छी बात है, तो उसमें आपको ज़रूर बाय करना चाहिए। तो मैं इस स्टॉक के बारे में बात करूं उससे पहले आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ एंड लाइक कर सकते हो, तभी तो मुझे पता चलेगा कि आपको ऐसे वीडियो अच्छा लगता है। तो मैं बात करूं इस कंपनी के बारे में तो आप लोग देख ही सकते हो, एक साल के अंदर सतहत्तर परसेंट का रिटर्न प्रोवाइड ही कर दिया है। एंड जो शेयर प्राइस चल रहा है वो चार सौ सत्रह रुपया चल रहा है। तो अभी तो ये सब कुछ अच्छा है, बट अभी एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा कि ये स्टॉक अभी है आपको, मैं इधर क्लिक करता हूँ, ये स्टॉक आपको पाँच छः परसेंट के ऑलमोस्ट डिस्काउंट पे मिल रहा है। तो अभी उतना ज़्यादा डिस्काउंट पे नहीं मिल रहा है, बट अभी इसमें आपको थोड़ा बहुत पैसा लगा देना चाहिए, क्योंकि ये इससे ज़्यादा डिस्काउंट पे मिलेगा नहीं। इससे ज़्यादा डिस्काउंट पे मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। ये स्टॉक आपको चार सौ रुपये में मिल जाए तो और अच्छी बात है, और साढ़े तीन सौ में मिल जाए तो आपके लिए सोना ही सोना है, इसमें आपको तुरंत बाय कर लेना चाहिए। एंड मैं बात करूँ इसके थोड़े मार्केट कैप के बारे में तो आप लोग देख सकते हो चार लाख करोड़ मार्केट कैप इसका है, तो कितना बड़ा कंपनी है। एंड बावन वीक में जो हाई बनाया था वो चार सौ अड़तालीस रुपये का हाई बनाया था, और बावन वीक में जो लो बनाया था वो दो सौ सत्रह सत्ताईस रुपये का लो बनाया था। और जो डिविडेंड यील्ड प्रोवाइड करता है ऑलमोस्ट one point eight six percent का तो डिविडेंड यील्ड प्रोवाइड करता है। इसको मान सकते हो दो परसेंट का डिविडेंड आप तो ये तो सब कुछ अच्छा है, बट इसमें आपको ज़्यादा क्वांटिटी खरीदने के लिए इसको डिस्काउंट पे आपको खरीदना पड़ेगा। तो अभी पाँच परसेंट के डिस्काउंट पे मिल रहा है ये स्टॉक, तो अभी इसमें ज़्यादा क्वांटिटी ना बाय करके थोड़ा क्वांटिटी बाय कर लेना, और ज़्यादा डिस्काउंट पे मिलेगा तो और इसमें बाय करना आप। एंड मैं बात करूँ इसका स्टॉक का क्या नाम क्या है, तो आप लोगों को पता ही होगा ये स्टॉक, और फ्यूचर में ये स्टॉक कितना ग्रो करेगा वो भी आपको पता होगा। N T P C limited करके स्टॉक का नाम है एंड ये आने वाले समय में आपको बहुत ज़्यादा पैसा बना के देगा। और मैं बात करूँ दूसरे स्टॉक का, तो आप लोग देख सकते हो जो ये दूसरा स्टॉक है, ये अभी एक साल के अंदर 103% का रिटर्न प्रोवाइड कर चुका है ऑलरेडी। एक साल के अंदर 103% का रिटर्न ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका है। इतना गिरने के बाद भी स्टॉक 103% का रिटर्न दिखा रहा है। एंड जो इसका शेयर प्राइस अभी चल रहा है एक सौ चौवालीस रुपया चल रहा है। एंड मैं बात करूँ इसमें जो अभी ये आपको डिस्काउंट पे कितने रुपए के डिस्काउंट पे मिल रहा है, तैंतीस परसेंट के डिस्काउंट पे मिल रहा है, बहत्तर रुपये ऑलमोस्ट तिहत्तर रुपये के डिस्काउंट पे आपको ये स्टॉक मिल रहा है। तो इसमें एंट्री बनाने का बहुत अच्छा समय है, अभी आपको इसमें बाय करना चाहिए एंड होल्ड करना चाहिए। जितना भी क्वांटिटी हो आपको दस बीस तीस क्वांटिटी जितना है उतना बाय करिए। फिर ये आपको चालीस परसेंट के डिस्काउंट पे मिले तो भी दस पंद्रह क्वांटिटी और ऐड करिए इसमें, और धीरे धीरे करके इसमें आप सौ क्वांटिटी कर लीजिए। सौ क्वांटिटी करके फिर आप इसको भूल जाइए। फिर उसके बाद मैजिक देखना, आने वाले एक दो साल में आप कहोगे हाँ किसी ने बताया था कि स्टॉक में इसी तरह इन्वेस्ट करना चाहिए। आपको नंबर ऑफ क्वांटिटी शेयर को बढ़ाना पड़ेगा, नंबर ऑफ क्वांटिटी शेयर का ज़्यादा रहेगा तभी तभी आपको मुनाफा होगा। क्योंकि कोई शेयर मान लीजिए दस रुपये का कोई शेयर है वो बीस रुपये चला गया, आपने एक ही क्वांटिटी खरीदा तो क्या दस से बीस रुपया हो गया, मतलब आपने सौ क्वांटिटी खरीद लिया तो आप, आप मल्टीप्लाई कर सकते हो सौ से दस से तो एक हज़ार हो जाएगा ना भाई। तो इसीलिए नंबर ऑफ क्वांटिटी शेयर का आपके पास बहुत ज़्यादा होना चाहिए। और जब बहुत ज़्यादा कब होगा, कम पैसे में ज़्यादा क्वांटिटी कम मिलेगा, जब वो स्टॉक आपको डिस्काउंट पे मिलेगा तभी आपको ज़्यादा क्वांटिटी खरीदने का मौका मिलेगा। एंड मैं बात करूँ इसके फंडामेंटल के बारे में तो आप लोग देख सकते हो इसका मार्केट कैप 1.89 लाख करोड़ रुपया है, तो मार्केट कैप तो बहुत ज़्यादा है। एंड बावन वीक में जो हाई बनाया था इसने दो सौ उनतीस परसेंट का हाई बनाया था, दो सौ उनतीस रुपये का हाई बनाया था। एंड बावन वीक में जो लो बनाया था वो पैंसठ रुपये का लो बनाया। और सबसे अच्छी बात ये 1.04% का डिविडेंड यील्ड प्रोवाइड करता है, तो है ना अच्छी बात। इसीलिए बोलते हैं सरकारी कंपनी में लगाना चाहिए कि क्योंकि उसमें डिविडेंड भी मिलता है एंड उसमें रिटर्न भी मिलता है और पैसा ना डूबने का डर रहता है, तो पैसा डूबेगा नहीं, तो आपको इसमें लगाना चाहिए। एंड मैं बात करूँ कंपनी का नाम क्या है, तो आपको इस कंपनी के बारे में बहुत ज़्यादा पता होगा वैसे तो।
इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन करके इस कंपनी का नाम है। इसे गूगल पे टाइप करके फर्दर रिसर्च करना कर लेना। दोनों कंपनी को फर्दर रिसर्च करके जब भी ये कंपनी आपको डिस्काउंट पे मिले तो ज़रूर इसमें बाय करना चाहिए और long term के लिए बाय करना चाहिए। नंबर ऑफ क्वांटिटी शेयर का ज़्यादा रहेगा, जब रहेगा तभी आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि आने वाले समय में जब ये शेयर भागेंगे तो आपके पास एक शेयर रह के क्या होगा। जब इसीलिए बोलते हैं जब आपको कोई शेयर डिस्काउंट में मिले, मान लें कि अभी ये डिस्काउंट पे मिल रहा है तो अभी आपको इसमें बाय करना चाहिए, और ज़्यादा डिस्काउंट पे मिले तो और ज़्यादा बाय करना चाहिए। आपको डरना नहीं चाहिए, आपको पेशेंस रखना चाहिए, धैर्य रखना चाहिए। यार आपने कोविड देखा है, कोविड से निकल के आ गए तो ये तो छोटा मोटा है।